नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की रैबियम DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है रैबियम DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रैबियम DSR कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। रैबियम DSR कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिद की मात्रा को कम करता है। रैबियम DSR कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रैबियम DSR कैपसूल का उप्योग किया जाता है। Rabium DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है, जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है, इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Rabium DSR Capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है, ज्यादा तर Antibiotic दवाओं के सामानने Side Effects में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है, इसलिए Antibiotic दवाओं की वजह से ये Side Effects ना हो, इसलिए आपका Dr. Rabium DSR Capsule को Antibiotic दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है, इसके अलावा Rabium DSR Capsule का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger Elicen Syndrome को Treat करने के लिए भी किया जाता है, Jolinger Elicen Syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में Acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है, Rabium DSR Capsule के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, Rabium DSR Capsule के अंदर Salt Composition, Rabiprazole 20-AMG और Domperidone 30-AMG होता है, दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूले, अब हम दिसकस करेंगे की Rabium DSR Capsule को कैसे लेना recommended होता है, 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को, डॉक्तर Rabium DSR Capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं, Rabium DSR Capsule को खाना खाने से कम से कम एक धंते पहले लेना चाहिए, लेकिन Rabium DSR Capsule की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको Rabium DSR Capsule को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, और डॉक्टर की सलाह के बिना Rabium DSR Capsule को नहीं लेना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की Rabium DSR Capsule की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Rabium DSR Capsule की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में Rabium DSR Capsule की वजह से कुछ सामाने side effects हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्ड, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापन, सिर्दर, शरीर की मास पेसियों या जोडों में दर्ड होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं, इसके अलावा Rabium DSR Capsule की वजह से कुछ व्यक्तियों में कप्स की समस्या भी हो सकती है, लंबे समय तक Rabium DSR Capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक Rabium DSR Capsule को लेने से, शरीर में वितामिन C, वितामिन B12, कैल्शियम, आयरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना Rabium DSR Capsule को दो सपताह से अधिक नहीं लेना चाहिए, लंबे समय तक या दिन में कई बार Rabium DSR Capsule को लेने से, औस्टियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है, औस्टियो पोरोसिस होने पर शरीर की हड़िया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है, Rabium DSR Capsule की वजह से औस्टियो पोरोसिस कभी होता है, जब Rabium DSR Capsule का सेवन लगाता, एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए, अगर आप दिन में कई बार Rabium DSR Capsule का सेवन करते हैं, तो इसकी वजह से भी औस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है, अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Rabium DSR Capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लीमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं, रे जरूरत पढने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रेिम D sir capsule को लेने की सलाह दे सकता है। और स्तनपान करा रही महिलाओं को Raybium DSR Capsule को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Raybium DSR Capsule को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैबियम DSR कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं